मेरा नाम है Rajat and you are watching India's number one Hindi gay story channel. Rohit आज अपने दोस्तों के साथ बाहर पार्टी कर रहा था। उसे अपने रूम में वापस जाने की बिल्कुल भी चिंता नहीं थी, क्योंकि हाउस ऑनर कहीं बाहर गया हुआ था। चार पाँच दिन हो चुके थे, वो आया नहीं था। तो फिर रोहित को पूरी आज़ादी मिल गई थी। रूम पे जो चाहे सो करो। इस मौके का वो कब से ना जाने कब से इंतज़ार कर रहा था और आखिर इसे जाने कैसे देता। उसने दारू पार्टी ऑर्गेनाइज की, दोस्तों के साथ लेट नाइट आउटिंग की और खूब एंजॉय किया जी भर के। कुछ ही दिन पहले रोहित का उसकी गर्लफ्रेंड से ब्रेकअप हुआ था और वो काफ़ी अपसेट भी था। उसकी गर्लफ्रेंड का कहना था कि वो उसे सेटिस्फाई नहीं कर पाता है, ना ही कभी ऑर्गेज़म तक पहुंचाता है। ऐसे में उसने रोहित से ब्रेकअप कर लिया। वो थी तो उसके ऑफिस की कलीग, पर धीरे धीरे रोहित ने उसे अपने प्यार में फंसा ही लिया था। दोनों एक दूसरे को अच्छे से जानने लगे थे। रोहित को भी कुछ ज़्यादा ही उससे लगाव हो गया था। पहले ऐसा लगता था, पर जब से ब्रेकअप हुआ दोनों ऑफिस में मिलते थे, पर एक दूसरे को ऐसे इग्नोर करते थे जैसे जानते ही नहीं। रोहित को भी कुछ खासा फर्क नहीं पड़ा था। वो दो दिन तो उदास रहा, जैसे किसी ने उसकी जान ले ली हो, पर फिर तीसरे दिन वो ऐसा हो गया जैसे कुछ हुआ ही नहीं था। सभी दोस्त उसके इस व्यवहार से हैरान थे। कुछ का मानना था कि वो अपने गम को छिपाने के लिए ये सब कर रहा है, और कुछ का कहना था कि उसे कोई फ़र्क ही नहीं पड़ता यार, वो ऐसा ही है। पर सच क्या है ये तो रोहित ही जानता था। रोहित ने अपने दिल में कुछ छिपा रखा था या नहीं, वो तो सिर्फ उसको पता था। एक रोज़ लेट नाइट पार्टी करके जब रोहित रूम पे आया तो देखा मेन बिल्डिंग में ताला लगा हुआ है और वो एंटर नहीं कर पा रहा है। वो समझ गया हाउस ओनर आ गया है। रोहित ने उसे फ़ोन किया तो पहले तो उसने फ़ोन उठाया ही नहीं, फिर बाद में उसने फ़ोन काट दिया। जब रोहित ने बार बार कॉल किया तो उस ओनर ने अपना फ़ोन ही स्विच ऑफ कर लिया। रोहित बाहर खड़े परेशान सा था। उसने वैसे भी वोडका पी रखी थी। उसने एक पत्थर लिया और दरवाजे पे पटकना शुरू कर दिया। उसके ऐसा करते ही हाउस ओनर दौड़ा दौड़ा नीचे आया और वो आके रोहित से लड़ने लगा। आसपास के लोग भी इकट्ठे हो गए और हो हल्ला होने लगा। उसने रोहित को धक्का दे दिया और रोहित ने उसे फिर तबीयत से सूता।
उसकी सारी अकड़, उसकी अकल दोनों ठिकाने पे लगा दी। मामला पुलिस तक पहुंचा तो रोहित से जब पूछा गया कि लेट नाइट क्यों आए, जब पहले से ही मना किया है कि देर रात में एंट्री नहीं होगी, तो रोहित बोला, पिछले चार सालों में एक बार भी लेट नाइट आया हूँ तो पूछो इस आदमी से। आज तक का रिकॉर्ड है, एक बार भी लेट नाइट नहीं आया। और अगर एक बार आज आ गया तो उसमें ऐसा क्या हो गया? सिर्फ इसे दरवाज़ा ही तो खोलना था। हाउस ओनर दीपक बोला, देखा कैसे जुबान लड़ाता है ये लड़का। इंस्पेक्टर शिवम बोला, बस करो दोनों, फालतू का कलेश थाने में करने की ज़रूरत नहीं। इंस्पेक्टर शिवम बोला, एक बात बता, तूने दीपक पे हाथ क्यों छोड़ा? रोहित बोला, क्योंकि इसने मुझे पहले मारा, उसके बाद मैंने इस पे हाथ छोड़ा। इंस्पेक्टर बोला, ऐसा क्या? क्यों दीपक, तू तो बोल रहा था कि इसने हाथ छोड़ा। दीपक बोला, हाँ इसी ने छोड़ा था, ना यकीन हो तो सीसीटीवी में देख लो, मैं दिखाता हूँ। उसने अपने फ़ोन में रिकॉर्डिंग प्ले की। रोहित दरवाजे पे पत्थर मार रहा था। इस पर इंस्पेक्टर ने रोहित से सवाल किया कि क्या वो पागल है? रोहित गुस्से में था, बोला, सुनो, इसने पहले मेरा फ़ोन नहीं उठाया, फिर फ़ोन काटा और उसके बाद स्विच ऑफ करके बैठ गया। मैं क्या करता बताओ? इंस्पेक्टर ने वो क्लिप अच्छे से देखी जहां रोहित बार बार किसी को फ़ोन करते हुए दिख रहा था, और फिर वीडियो आगे बढ़ा के जब दीपक आया और वो ज़ोर ज़ोर से रोहित पे चिल्ला रहा था, जो कि वीडियो में दिखाई दे रहा था। गालियां बकते भी वो समझ में आ पा रहा था। उसने रोहित को धक्का दिया और फिर उसे मारने के लिए हाथ भी उठाया, पर रोहित ने उसका हाथ पकड़ लिया और उसे ही पीट डाला। ये देख इंस्पेक्टर ने दीपक को बहुत सुनाया और उसे एक रात के लिए अंदर कर देने की धमकी भी दी। दीपक अचानक से गिड़गिड़ाने लगा और वो रोहित के पैरों में गिरकर माफ़ी मांगने लगा। रोहित इतना भी बुरा नहीं था, उसने उसे उठाया और माफ़ कर दिया। इंस्पेक्टर ने दोनों को घर जाने के लिए बोला। दोनों अपने अपने घर निकल रहे थे। हाउस ओनर दीपक कार में बैठा और रोहित अपनी कार से निकला। जैसे ही रोहित घर पहुंचता तो देखा उसका सारा सामान ओनर के बेटे और बेटी ने घर के बाहर फेंक दिया है। रोहित बौखला गया और उसने सीधे इंस्पेक्टर शिवम को फिर से फ़ोन लगा दिया। शिवम भी बिना देर किए वहां आ गया और फिर उसने दीपक के बेटे के दो डंडे कर्रे कर्रे पीठ पे रखे और दीपक के भी उसकी बेटी को महिला पुलिस और उसकी माँ को भी महिला पुलिस ने अरेस्ट कर लिया।
चारों लोगों ने एक रात थाने में बिताई और बेइज्जती जो हुई वो अलग। पर इस सब में रोहित के पास कहीं जाने को घर नहीं था। तो इंस्पेक्टर शिवम ने कहा, भाई सुन, तू एक रात मेरे घर रुक सकता है, वैसे भी अच्छे घर से दिखता है। कल तड़के अपना नया रूम देख के तू वापस चले जाना। रोहित क्या करता, उसने अपना सामान समेटा और चल दिया शिवम के साथ उसके रूम पे। वो शिवम के घर में दाखिल हुआ तो देखा बहुत सलीके से घर ऑर्गेनाइज किया हुआ था। और शिवम की बूढ़ी माँ जब रोहित के बारे में पूछने लगी तो शिवम ने बताया कि ये उसका दोस्त है और कुछ दिन यहीं रुकेगा। रोहित को काफ़ी अच्छा लग रहा था कि कोई उसकी ऐसे केयर करके उसके बारे में बोल रहा है। रोहित को पहली बार किसी लड़के के लिए आकर्षण हो रहा था, पर वो इसे समझ नहीं पा रहा था। वो तो यही सोच रहा था कि ये कितना अच्छा इंसान है, पर उसके दिल में जो चल रहा था वो थोड़ा समझना मुश्किल था। शिवम की माँ ने खाना लगाया और दोनों लड़कों ने खाना खाया। शिवम की माँ आज खुश थी क्योंकि पहली बार उनका बेटा किसी को इस शहर में घर पर लेके आया था, क्योंकि जब से शिवम का तबादला हुआ था तब से वो किसी को भी घर नहीं लाता था। उनको ऐसा लगने लगा था कि जैसे शिवम ने सबसे दोस्ती तोड़ दी। वो अपनी बहन और बड़े भाई से भी बात नहीं किया करता था। इसका क्या कारण था ये तो सिर्फ शिवम और शिवम की माँ देवकी ही जानती थी, पर फिर भी वो चाहती थी कि उसका बेटा हंसे मुस्कुराए। शिवम की माँ ने रोहित से पूछा, बेटा तुमने अपना नाम क्या बताया? जी, मेरा नाम रोहित है। तो कब मिले शिवम से? मैं आज ही। शिवम ने इशारे करके रोहित को टोक दिया। शिवम ने बीच में टोकते हुए कहा, आज तो बस ऐसे ही मिल गए तो फिर मैं इसको ले आया अपने साथ। वैसे हम दोनों एक दूसरे को कई सालों से जानते हैं। रोहित समझ नहीं पाया कि आखिर शिवम ऐसा क्यों बोल रहा है। खैर छोड़ो बोल के उसने खुद को खाने में बिजी किया। चूंकि रोहित रात में रुकने वाला था तो शिवम ने रोहित से कहा, सोने से पहले नहा लो। रोहित बोला, नहा तो लूँगा पर पहनूंगा क्या? शिवम ने कहा, इसकी टेंशन ना लो। शिवम ने उसे अपना बरमूडा और एक टी शर्ट दी पहनने को। रोहित बोला, और अंदर क्या पहनूं? शिवम बोला, अंदर किधर? रोहित ने कहा, नीचे।
शिवम शर्मा सा गया और चुपचाप चला गया वहाँ से। रोहित ने ये बोल तो दिया था, पर जैसे ही शिवम शर्माया, रोहित को फिर से कुछ अजीब सा फील हुआ, जैसे वो कुछ और ही कहना या करना चाहता था। रोहित नहाने गया। उसने एक मग्गा पानी अपने ऊपर डाला और हू ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगा, क्योंकि पानी काफ़ी ठंडा था और रोहित को आदत थी गर्म पानी से नहाने की। फिर उसने धीरे धीरे करके अपने ऊपर पानी डालना शुरू किया और अच्छे से नहाया। पर जैसे ही उसे दिखा कि अरे, शावर भी लगा हुआ है तो वो शावर के नीचे ही खड़ा हो गया और उसने अपनी आँखें बंद कर ली। वो बस सारे तनाव को भूल जाना चाहता था और कुछ ही देर में उसका मन ठंडे पानी की बूंदों से एकदम शांत हो गया। वो बस बैठा रहना चाहता था बाथरूम में, निकलना ही नहीं चाहता था पानी के नीचे से। लगातार पानी चल रहा था और पानी चलने की आवाज़ बाहर तक आ रही थी। शिवम ने दरवाज़ा खटखटाया और बोला, बस कर भाई, पूरी टंकी खाली कर देगा क्या? और रोहित ने कहा, बस बस, निकलता हूँ। कुछ देर में रोहित बाहर आया। वो पूरी तरह से शांत था। देखा तो शिवम बरमुडा पहने खड़ा था। उसको देख रोहित के दिल में धक धक होने लगी। रोहित के साथ ये ज़िंदगी में पहली बार हो रहा था। शिवम की बॉडी एकदम बढ़िया बॉडी थी, जिम टोन्ड, मसल्स, सब कुछ बढ़िया था। रोहित घबरा सा रहा था शिवम को ऐसे देख के और अपने दिल में हो रही धक धक को समझने की कोशिश में था। आखिर क्यों उसके साथ ऐसा हो रहा है? उसे कभी कोई लड़का पसंद नहीं आया था पहले, फिर आज उसे क्यों शिवम पसंद आ रहा था? वैसे तो उसने कई रिलेशनशिप रखे लड़कियों के साथ, पर ये वाली फीलिंग कुछ और ही थी। शिवम ने जब उसकी तरफ़ देखा तो रोहित ने नज़र फेर ली। शिवम 28 साल का था, रोहित एवरेज बॉडी का था। शिवम को ऐसे देख रोहित वापस बाथरूम में घुस गया और वहाँ से अब बरमूडा और टी शर्ट पहन के बाहर आया। रोहित को काफ़ी खुला खुला लग रहा था, ऐसा लग रहा था जैसे सब झूल रहा है। वो शिवम की तरफ़ आ रहा था और शिवम उसको देख रहा था। रोहित ने कहा, थैंक यू शिवम, मेरी हेल्प करने के लिए। आज तुम्हारी वजह से मुझे रोड पे नहीं सोना पड़ा। शिवम मुस्कुराया और बोला, यार यहाँ बिजली की बड़ी समस्या है, तो तुम मेरे साथ ऊपर छत पे सोने चलोगे? रोहित ने तुरंत हाँ कर दी और वो दोनों ऊपर चले गए छत पे।
दोनों लड़के एक दूसरे से बातें कर रहे थे और बातों बातों में ना जाने क्यों रोहित को शिवम से प्यार सा होने लगा। वो शिवम को टच करना चाहता था, पर हिम्मत नहीं कर पा रहा था और फिर शिवम ने अपना हाथ रोहित के हाथ पर रखा। रोहित को थोड़ा अजीब लगा, पर उसे खुशी भी हो रही थी। वो समझ ही नहीं पा रहा था कि कैसे रिएक्ट करे। और बताओ, तुम्हारे घर में कौन कौन है? रोहित ने पूछा। शिवम बोला, मैं, माँ, बड़ा भाई, दीदी, बस। पापा कहाँ हैं तुम्हारे? रोहित ने पूछा। शिवम बोला, वो तभी गुजर गए जब मैं दो साल का था। माँ ने ही पाल पोस के बड़ा किया है हम तीनों को। रोहित बोला, तीनों? शिवम बोला, हाँ तीनों। मेरा एक छोटा भाई भी था, पर वो कहाँ है किसी को नहीं पता। रोहित बोला, मेरे घर में माँ, बाबा और मैं हैं। शिवम बोला, बस इकलौती संतान हूँ। रोहित ने कहा, हाँ यार, इकलौती ही हूँ। शिवम बोला, बढ़िया है। रोहित शिवम की तरफ आगे बढ़ा और उसने उसके होठों को अपने होठों में ले लिया। उसकी गर्दन के पीछे से हाथ लगाया और उसे बेतहाशा चूमा। शिवम कुछ नहीं समझ पाया कि उसके साथ क्या हुआ और अगले ही पल रोहित दूर होकर बैठ गया, जैसे उसने कुछ गलत कर दिया हो। कहानी में आगे क्या हुआ जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, स्टोरी को लाइक करिए और दोस्तों फेसबुक, Instagram किसी भी प्लेटफॉर्म पे शेयर ज़रूर कर दो यार।